हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है Nectar in a Sieve, जिसके लेखक हैं Kamala Markandaya, जिनका जन्म फर्स्ट जनवरी 1924 में मैसूरू में हुआ था और इनकी डेथ सिक्सटीन मई 2004 में यूके में हुई थी। इस टॉपिक को पब्लिश करवाया गया था 1954 में और इसका पॉइंट ऑफ व्यू है फर्स्ट पर्सन रुक्मणी, जो कि इस कहानी को नैरेट करती है। और इसका थीम रखा गया है hunger, strength of truth, importance of fertility and hope. इस टॉपिक का टाइटल लिया गया है वर्क विदाउट होप 1825, जिसे सैमुअल टेलर कोलरिज के द्वारा लिखा गया था, वहीं से इसको लिया गया है। ओके, तो ये जो टॉपिक है Nectar in a Sieve, जिसका हिंदी होता है चलनी में अमृत। तो इस टॉपिक में हम लोग जानेंगे नाथन तथा रुक्मणी नाम की दो पति पत्नी हैं और ये किसान हैं और ये एक छोटे से गांव में रहते हैं। और इसमें बताया गया है कि इनके जीवन में बहुत सारे खराब से खराब परिस्थितियां आ जाती हैं, लेकिन ये अपने उम्मीद और अपने आशा और अपने विश्वास को कभी नहीं छोड़ते हैं। तो इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले हम लोग इसके मेन कैरेक्टर्स के बारे में जानेंगे ताकि हमें कहानी समझने में आसानी हो। तो हमारा फर्स्ट कैरेक्टर है रुक्मणी, सेकंड कैरेक्टर है नाथन, ये दोनों पति पत्नी रहते हैं। उसके बाद का कैरेक्टर है ईरा वेड्डी, जिसे जिसका शॉर्ट नेम हम लोग कहते हैं ईरा। फिर नेक्स्ट कैरेक्टर है मुर्गम, फिर है राजा, फिर है सेल्वम, फिर है कुट्टी। ये जो एक दो तीन चार पाँच, ये जो पांचों हैं ये ये सभी रुक्मणी और नाथन के बच्चे हैं। इसके बाद का कैरेक्टर है कैनिंगटन, जिसका शॉर्ट में हम लोग कैनी कहते हैं। ये एक वेस्टर्न डॉक्टर थे। कुंती एक प्रोस्टिट्यूट थी। पुली एक लड़का है जो शहर में मिलता है रुक्मणी से, और अल्बिनो जो कि ईरा का लड़का है। इस टॉपिक को हम लोग पार्ट बाय पार्ट समझेंगे। सबसे पहले समझेंगे रुक्मणी के लाइफ के बारे में, उसके बाद उसके बच्चों के बारे में, फिर ईरा की शादी होती है उस इंसिडेंट को डिस्कस करेंगे, फिर उनके गांव में एक चमड़े का फैक्ट्री खुलता है उसके बारे में डिस्कशन करेंगे, उसके बाद ईरा का तलाक हो जाता है उसके बारे में डिस्कशन करेंगे, फिर जो रुक्मणी और नाथन का जो प्रॉपर्टी होता है वो कम्प्लीटली वे लोग बेच देते हैं अपना ऋण चुकाने के लिए, उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। और फिर कुछ दुखद घटनाएं घटती है नाथन और रुक्मणी के लाइफ में, उसके बारे में हम लोग जानेंगे। और फिर नेक्स्ट हम लोग इंसिडेंट जानेंगे कि इन लोगों को जब अपना घर इन लोगों को जब घर से निकाल दिया जाता है रुक्मणी और नाथन को, तो ये लोग शहर चले जाते हैं, वहाँ पर क्या क्या घटनाएं घटती हैं इन लोगों के साथ उसको जानेंगे। और लास्ट में जो रुक्मणी है वह शहर से गांव वापस आती है उसके बारे में हम लोग जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। रुक्मणी नाम की एक भारतीय महिला जिसका उम्र लगभग ज़्यादा ही हो गया था, वो अपने बीते हुए समय के बारे में बताती है और कहानी को नरेट करती है। वह बताती है कि लगभग 1930 का समय है जब मेरे मतलब रुक्मणी नए जीवन की शुरुआत होती है, रुक्मणी के नए जीवन की शुरुआत होती है। मतलब 12 साल की उम्र में मेरी शादी नाथन नाम के एक टेनेंट फार्मर, मतलब वैसा किसान जो मैक्सिमम दूसरों के ज़मीन पर किराए पर उस पर खेतीबाड़ी करता है, ओके, के साथ हो जाती है। चूँकि हम लोग पांच बहनें थे, मतलब रुक्मणी लोग कितने बहनें थी? पांच बहनें थी। चारों बहनों की शादी बड़े धूमधाम से दहेज के साथ होती है, परंतु मेरी शादी सिंपल तरीके से होती है, क्योंकि चारों की शादी में पूरा पैसा समाप्त हो जाता है और मुझे देने के लिए मेरे माता-पिता के पास कुछ भी नहीं बचता है। रुक्मणी कहती है कि मेरे जीवन में बहुत सारी कठिनाई थी, परंतु मेरे पति नाथन मुझे बहुत ज़्यादा प्यार करते थे, सम्मान करते थे, जिस कारण से सभी प्रॉब्लम, सभी कठिनाइयों को हम लोग मिलकर सामना कर लेते हैं और हम लोग खुश थे। अब हम लोग डिस्कशन करेंगे कि नाथन और रुक्मणी के बच्चों के बारे में। शादी के एक साल बाद रुक्मणी को एक सुंदर सी लड़की होती है जिसका नाम इरवाडी होता है, जिसे प्यार से ईरा कहा जाता है। परंतु इस बच्ची के बाद रुक्मणी को छः साल तक एक भी बच्चा नहीं होता है। वह जब अपने मायके जाती है तो वहाँ एक वेस्टर्न डॉक्टर जिसका नाम कैनिंगटन है, जिसे केनी कहकर पुकारा जाता है, उससे रुक्मणी की मुलाकात होती है। वह डॉक्टर रुक्मणी की फर्टिलिटी की ट्रीटमेंट करता है, परंतु इसकी जो जानकारी है रुक्मणी अपने हस्बैंड नाथन को बिल्कुल भी नहीं देती है। ट्रीटमेंट होने के बाद रुक्मणी को एक के बाद एक कुल पांच लड़के होते हैं। वो पांच लड़कों को जन्म देती है। बच्चों का जन्म जैसे जैसे होने लगता है उनके भोजन की समस्या बढ़ती जाती है, क्योंकि उन लोगों को अब खाने पीने की समस्या होने लगी। सभी को सही रूप से भोजन नहीं मिल पाने लगा, कठिनाई होने लगी। अब हम लोग डिस्कशन करेंगे ईरा की शादी के बारे में। कुछ टाइम के बाद रुक्मणी और नाथन ने अच्छी फसल से कुछ पैसे जमा किए, जिससे वह ईरा की शादी करना चाहते थे। मतलब ईरा अभी चौदह साल की थी और वे लोग उसकी शादी करना चाहते थे और फाइनली उसकी शादी भी हो जाती है। परंतु उसी वर्ष मानसून में ज़्यादा बारिश होने की वजह से फसल तबाह हो जाता है।
और जो रुक्मणी के पास जो थोड़े बहुत पैसे बचे हुए रहते हैं, वह उस पैसे से उस खराब समय में उस पैसों का इस्तेमाल करके अपना परिवार का भरण पोषण करती है। अब हम लोग डिस्कशन करेंगे चमड़ा के कारखाना के बारे में। उसके बाद पाँच साल बीत जाता है। पाँच साल के बाद उस गांव में एक चमड़े का कारखाना खुलता है, जिसमें रुक्मणी के दोनों बड़े बेटे काम करते हैं। कुछ साल तक तो परिवार ठीक ठाक चल चलता है, परंतु कारखाने में एक लेबर स्ट्राइक होता है, जिसमें रुक्मणी के दोनों बेटे उस स्ट्राइक को लीड करते हैं, मतलब उस स्ट्राइक का ग्रुप लीडर रहते हैं, जिस कारण कंपनी जो है उन दोनों को काम से निकाल देती है। ओके, अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक जो है हम लोग का ईरा का जो तलाक हो जाता है, इसके बारे में हम लोग जानेंगे। उधर ईरा को शादी के पाँच साल हो जाते हैं, परंतु उसे एक भी बच्चा नहीं हुआ था अभी तक, जिस कारण उसके पति ने उसे उसके मायके मतलब रुक्मणी के घर छोड़ आया। तब रुक्मणी ने फिर उस जो वेस्टर्न डॉक्टर था, फॉरेन डॉक्टर जो था केनी, उससे मदद मांगती है तथा ईरा का फर्टिलिटी का इलाज करवाने उसके पास वो जाती है, उसके पति को बिना बताए हुए। पर केनी ने के द्वारा यह बताया जाता है कि ईरा का जो ये प्रॉब्लम है बच्चा नहीं होने से संबंधित, यह प्रॉब्लम काफ़ी पुराना हो चुका है, जिस वजह से अब बहुत ही मुश्किल है कि इसको अब बच्चा हो पाएगा। ओके, यह बात सुनकर ईरा बहुत ही ज़्यादा डिप्रेशन में चली जाती है और इसके साथ साथ उसे यह भी खबर मिलता है कि ईरा का जो हस्बैंड होता है वो अब दूसरी शादी कर चुका है। ओके, अब हम लोग डिस्कस करेंगे कि जो रुक्मणी है वो अपना सारा प्रॉपर्टी बेच देती है अपना ऋण को चुकाने के लिए। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। फिर कुछ समय के बाद रुक्मणी प्रेग्नेंट हो जाती है, जिसका एक अंतिम बच्चा होता है जिसका नाम कुट्टी रखा गया है। ध्यान रखिए किसका आ, किसका बच्चा होता है अभी, रुक्मणी का ही होता है वो सबसे आखिरी बच्चा जिसका नाम कुट्टी रखा जाता है। यह बच्चा रुक्मणी का है, परंतु ईरा जो है वह ज़्यादातर समय कुट्टी के साथ बिताती है उसके देखभाल में, जिस कारण ईरा अपने डिप्रेशन से धीरे धीरे बाहर निकलने निकल पाती है। परिवार का स्थिति अभी भी खराब था। जो लैंडलॉर्ड थे वो रुक्मणी तथा नाथन से पैसे मांगने लगे। ओके, तो रुक्मणी ने अपना सारा फसल, बैल तथा जमीन सब कुछ बेच दिए ताकि वो ऋण को चुका सके, परंतु सब कुछ बेचने के बाद भी वे सिर्फ अभी तक आधा ही ऋण चुका पाए हैं। अब चूँकि सब बिक गया, इनके पास खाने का कुछ भी अन्न नहीं बचा, तो पूरा परिवार के पास बस अब घास तथा पत्तियां खाने के अलावा कोई और चारा नहीं बचा था। अब हम लोग कुछ और दुखद इंसिडेंट के बारे में डिस्कशन करेंगे इनके लाइफ के बारे में। ओके, इसके बाद क्या होता है कि रुक्मणी का तीसरा बेटा मुर्गम को किनी एक नौकर का काम दिलवा देता है शहर में। और इधर रुक्मणी का जो चौथा बेटा होता है राजा, वो चमड़ा के कारखाने के गार्ड के द्वारा मारा जाता है, क्योंकि राजा चमड़ा कारखाने से बछड़े का चमड़ा चुरा चुरा रहा था। उस दौरान वह पकड़ा जाता है और जान से उसे मार दिया जाता है। परिवार का स्थिति खराब था तथा छोटा बच्चा कुटी भी भूखा रहने लगा। तो ईरा ने प्रोस्टिट्यूट मतलब वेश्या का काम शुरू कर दिया ताकि वह कुट्टी का भरण पोषण कर सके, परंतु कुट्टी काफ़ी कमज़ोर हो गया था, जिस कारण वह मर जाता है। ईरा का भी एक बच्चा होता है जिसका नाम अल्बिनो होता है और यह बच्चा ईरा को प्रोस्टिट्यूट वाले काम से होता है। समाज में लोग काफ़ी बुराइयां कर रहे होते हैं इन दोनों मतलब ईरा का, परंतु ईरा को इस प, इस बात का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। ओके, उधर जो डॉक्टर होता है किनी, पैसे जमा करके गांव आता है और एक हॉस्पिटल खोलता है, जहां रुक्मणी के पांचवा बेटा जो सिल्वम होता है उसको वह कंपाउंडर किया कंपाउंडर या फिर एज ए डॉक्टर का ट्रेनिंग देता है और उसे वहां पर काम में रखता है। उस वक्त जो आसपास लोकेलिटी था वहाँ पर यह अफवाह फैल जाता है कि जो रुक्मणी और डॉक्टर है दोनों के बीच में कुछ नाजायज़ संबंध है, तभी तो यह डॉक्टर उसका बहुत ही ज़्यादा मदद कर रहा है। इसके साथ साथ और एक बात का अफवाह वहाँ पर फैलता है कि कुंती नाम की एक प्रोस्टिट्यूट है जो नाथन पर ब्लेम लगाती है कि उसके जवानी के दिनों में नाथन के साथ उसका नाजायज़ संबंध था। उसके बाद होता क्या है कि जो रुक्मणी और नाथन है ये दोनों आपस में डिस्कशन करते हैं, आपस में ऐसा सोच रहे होते हैं कि मुर्गम जो है वो शहर गया हुआ है और काम कर रहा है, जिस कारण से शायद उसका जो ज़िंदगी है वो बेहतर होगा, ऐसा ये लोग सोच रहे थे। फिर जो हुआ कि लैंडलॉर्ड जो थे वे लोग आते हैं और रुक्मणी और नाथन से बाकी जो पैसा बचा हुआ था, जो ऋण चुकाना बाकी था, उसके लिए इन्हें दो सप्ताह का समय देते हैं कि दो सप्ताह के अंदर तुम लोग पूरा जो ऋण है उसको चुका दो, पूरा कर्जा को चुका दो, क्योंकि अगर यदि दो सप्ताह के अंदर में आधा जो बचा हुआ ऋण है वो नहीं चुका पाओगे तो फाइनली तुम लोगों को घर से निकाल दिया जाएगा। मतलब तुम लोगों को अपना घर जो है, जिस घर में रह रहे हो वो घर भी तुम्हें छोड़ना पड़ेगा। दो सप्ताह बीत जाता है, परिवार के पास चूंकि पैसा कौड़ी था नहीं कुछ भी, तो वो कहाँ से चुकाते। फाइनली उन्हें घर से बाहर निकाल दिया जाता है। ओके, अब रुक्मणी के परिवार के पास रहने को घर भी नहीं था। ओके, अब हम लोग डिस्कस करेंगे कि ये जो सिटी में जो इंसिडेंट इनके साथ होता है इसके बारे में, ठीक है। चूँकि घर इनके पास रहने को है नहीं अब, तो अब ये लोग किधर कहाँ जाएंगे, शहर की ओर जाएंगे। क्यों? क्योंकि इन्हें पता है शहर में इनका वो लड़का जो है मुर्गम वो रहता है, इस आस में उनके पास ये लोग जाएंगे, ठीक है। तो रुक्मणी अपना सारा सामान बांधती है और शहर की ओर चल देती है अपने पति के साथ, इस आस में कि उसका जो लड़का है मुर्गम वो शहर में है, काम कर रहा है। ओके, वहाँ उसके साथ रहेंगे, यह सोचकर ये लोग शहर की ओर चल जाते हैं एक गाड़ी में बैठकर। चूँकि जो शहर होता है वो गांव से लगभग पंद्रह मील की दूरी पर है और जहां पहुंचते पहुंचते इन्हें दो दिन का समय लग जाता है। जब ये शहर पहुंचते हैं तो लोगों से मुर्गम के बारे में पूछते हैं तो इन्हें कुछ भी पता नहीं चलता है। रात में वे मंदिर में सोते हैं तथा वहीं गरीबों को जो खाना मिलता था वही खाना खाते हैं। परंतु इनके साथ रात में क्या होता है कि कुछ चोर इनका पैसा चुरा लेते हैं, साथ ही साथ इनके जो पोटली था, कपड़ा का जो बंडल था वो भी चुरा लेते हैं, जिस वजह से ये बिल्कुल हेल्पलेस हो जाते हैं। फिर वहाँ पर इनका मुलाकात, रुक्मणी और नाथन का मुलाकात एक पुली नाम के लड़के से होती है, जो वो जो केनी नाम का डॉक्टर था उनके दोस्त का पता बताता है। और ये लोग उस डॉक्टर के दोस्त के पास जब जाते हैं और उससे पूछते हैं तो वह बताता है कि मुर्गम जो है यहाँ पर दो साल पहले ही काम छोड़ चुका है, वह अब एक कलेक्टर के घर में काम करता है क्योंकि उसे वहाँ ज़्यादा पेमेंट मिलता है। फिर ये जो रुक्मणी और जो नाथन था वे लोग कलेक्टर के घर गए और वहाँ जाकर पूछा तो पता चला कि मुर्गम जो है उसने शादी भी की हुई है और उसका एक बच्चा भी है। और फिर उसे यह पता चला कि वह उसकी पत्नी को छोड़ भी चुका है। ओके, इसके बाद रुक्मणी और नाथन जो है मुर्गम की पत्नी से भेंट करते हैं, मतलब अपनी बहू से भेंट करते हैं और अपने पोते से भेंट करते हैं। तो वे देखते हैं कि जो मुर्गम का लड़का है वह भी काफ़ी कमज़ोर हो चुका है भूख के मारे, क्योंकि सही रूप से इन लोगों को खाना पीना नहीं मिलता था। तब रुक्मणी एक लेटर रीडिंग का जॉब स्टार्ट करती है, लेकिन उस जॉब से उसे बस उतने ही पैसे मिलते हैं जितना कि वह एक राइस का केक खरीद सके। फिर जो पुली नाम का वो लड़का होता है वह इन्हें एक पत्थर के खदान में काम दिलवाता है नाथन और रुक्मणी को, ताकि वहाँ सही रूप से इनका पेमेंट मिल सके और ये अपना भरण पोषण कर सके। ये लोग पूरे ईमानदारी के साथ उस जगह पर काम करते हैं, इस उम्मीद के साथ कि एक दिन पैसा हो जाएगा इनके पास ज़्यादा मात्रा में जमा और फाइनली ये अपने गांव लौट जाएंगे। जब कभी भी थोड़े पैसे रुक्मणी के पास बचता तो वो अपने पोते के लिए कुछ खाने को, कुछ खिलौना, ये सारा चीज़ खरीद लेती। एक दिन क्या होता है, समय चूँकि मानसून का था, वर्षा होता था, तो उस वक्त क्या होता है कि जो नाथन होता है वो कंटिन्यू कई दिनों तक उस खदान में काम किया हुआ रहता है। तो एक शाम क्या होता है कि रुक्मणी थोड़ा लेट से आती है जहाँ पर ये लोग रहते थे, तो आती है तो वो देखती है कि जो नाथन है वो एक कीचड़ में बीच राह में गिरा पड़ा है, गिरा हुआ है। और रुक्मणी जो है नाथन के पास जाती है तो देखती है कि नाथन को बहुत ही तेज़ बुखार है। वह तुरंत गाड़ी का व्यवस्था करने को कोशिश करती है कि वह उसे तुरंत हॉस्पिटल ले जाएगी और नाथन को यह संतावना देती है कि तुम जल्दी ठीक हो जाओगे और हम लोग फिर अपने गांव वापस चले जाएंगे और खुशी-खुशी रहेंगे। लेकिन नाथन उसकी बातों पर कहाँ गौर करता, बस वह उसकी गोद में अपना दम तोड़ देता है। और इस तरीके से जो रुक्मणी वह फिर से पूरा पूरी अकेला हो जाती है। अब वह निर्णय लेती है कि वह अपना गांव फिर से वापस चली जाएगी, क्योंकि गांव में उसका बेटा सिल्वम जो कि हॉस्पिटल में काम करता है और उसकी जो बेटी थी ईरा वो भी है। तो यह पुली को लेकर अपने गांव चले जाती है और जहां जाने के बाद वह पुली का इंट्रोडक्शन परिचय करवाते ईरा और सिल्वम से, और इस तरीके से ये जो स्टोरी है वो फिनिश हो जाती है। Thank you.